Notification के लिए बेल बटन दबाइए और नए वीडियो की अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें।
नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel hit short film में। आज के इस पार्ट में मैंने अभी जो सीरीज बना रहा हूँ मैं thin client के ऊपर, तो <clears throat> सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि आप जब thin client install करते हो तो आपको एक USB patch install करना होता है। तो बहुत लोगों को USB patch का जो है वो एरर आता है, और प्रॉब्लम ऐसा है कि जिनके पास वो USB patch है, एक तो वो डिलीट हो गया होगा या फिर वो मतलब दिखता नहीं है, ठीक है। तो इसके रीजंस जो है वो अलग अलग है। एक्चुअली जो USB patch है वो कंप्यूटर में एज मतलब अगर आप विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर रहे हो, 8.1 इंस्टॉल कर रहे हो, तो उसमें एज अ वायरस वो शो करता है। तो जब वो वायरस शो करता है तो जो आपका कंप्यूटर का जो विंडोज़ का डिफेंडर एंटीवायरस जो है वो उसे डिलीट कर देता है या फिर उसे ब्लॉक कर देता है। तो इसकी वजह से आपको वो शो नहीं हो पाता और आप उसे उस पैच को इंस्टॉल नहीं कर पाते। देखिए, अब मैंने इस वीडियो में आपके लिए वो जो USB patch है वो मैंने अवेलेबल करवाया है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके जो लिंक मैंने दिया हुआ है उस लिंक पर जाइए और वहाँ से आप डाउनलोड कीजिए, ठीक है। एक्चुअली मैंने जो लिंक दिया है वो ड्रॉप बॉक्स का लिंक है, तो अगर वहाँ पे आपको वो लॉगिन करने के लिए बोलो तो आप वहाँ पे आपको थोड़ा सा साइन अप वगैरह करना पड़ेगा, या फिर डायरेक्टली आपको अगर वहाँ पे डायरेक्टली डाउनलोड बटन आपको शो होता है टॉप में, राइट साइड टॉप में, तो वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो और उसे चला सकते हो। लेकिन डाउनलोड करने से पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आपके कंप्यूटर में या फिर लैपटॉप में आप पे जो एंटीवायरस है उसे आपको डिसेबल करना है। तो डिसेबल करने के लिए मैं वो कैसे डिसेबल करता हूँ उसका भी मैं एक छोटा सा वीडियो बना, इसी वीडियो के साथ मैं आपको वो बताता हूँ, ठीक है। क्योंकि वो करना ज़रूरी है, तभी वो USB patch रहेगा, नहीं तो वो तुरंत डाउनलोड होते ही वो डिलीट हो जाएगा। उसके बाद अगर आपने आपके लैपटॉप में या कंप्यूटर में ड्यूअल एंटीवायरस है, जैसे विंडोज़ का डिफेंडर भी होता है कभी कभी, और एडिशनली आप जैसे क्विक हिल हो गया या फिर नेट प्रोटेक्टर या फिर नॉर्टन, ये ड्यूअल एंटीवायरस कभी कभी गलती से वो इंस्टॉल हो जाते हैं कि अगर वो मालूम नहीं कि वो डिफेंडर कैसे पहले ऑफ करना है, ठीक है। तो इसकी वजह से भी आपका जो USB patch है वो प्रॉपरली इंस्टॉल नहीं होता है और आपका thin client जो है प्रॉपरली वो चल नहीं पाता है। तो देखिए, अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि मेरे पास जो USB patch है वो अभी मैं लिंक में डाल देता हूँ और आप वहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हो। हाँ, अगर आपको कुछ दिक्कत आती है USB patch install करने में कुछ भी दिक्कत आती है तो फिर मैं आपको इसमें आपकी हेल्प करूंगा, लेकिन इसके लिए जो हमारे चार्जेस हैं वो आपको पे करने होंगे, ठीक है। क्योंकि USB patch तो फ्री है, उसका तो मैं पेमेंट नहीं लूँगा, लेकिन इंस्टॉल करने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, तो टाइम लगने की वजह से आपको उसका पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो चलो फिर चलते हैं फिर अपने लैपटॉप में, और कहाँ कैसे आपको वो एंटीवायरस डिसेबल करना है वो आपको मैं आपको थोड़ा उसके बारे में समझाता हूँ। और जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन में और वहाँ से आप USB patch जो है वो डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। Thank you.
तो अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि जो हमारे लैपटॉप या कंप्यूटर का जो माइक्रोसॉफ्ट का जो एंटीवायरस होता है उसे डिसेबल कैसे करना है। सबसे पहले तो आपको जो ये टॉप एरो दिख रहा है ऐसा, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आपको ये सिंबल दिखाई देगा जहाँ पे विंडोज़ सिक्योरिटी लिखा हुआ है, इस पर डबल क्लिक कीजिए, ठीक है। डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने विंडो आ जाएगा और यहाँ पे वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन करके जो आपको ये मेनू मिलेगा, यहाँ पे इस मेनू में आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो नीचे आपको मैनेज सेटिंग करके आएगा, virus and threat protection setting में आपको मैनेज सेटिंग करके आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इसे डिसेबल कर देना है, ठीक है। तो अब ये जो एंटीवायरस है ये जो है वो डिसेबल हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से जो है, मतलब अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो पैच है, ठीक है। हाँ, ये जो पैच है ये यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे वो डिलीट नहीं होगा। अगर आपका ये एंटीवायरस, मतलब ये तो हो गया, चलो खैर इंटरनल, अगर आपके पास आपके लैपटॉप में कंप्यूटर में क्विक हिल एंटीवायरस रहेगा या फिर नेट प्रोटेक्टर रहेगा या फिर नॉर्टन एंटीवायरस रहेगा, मैकेफी एंटीवायरस रहेगा, तो ये जो एंटीवायरस है इनको भी आपको डिसेबल करना पड़ेगा। और डिसेबल करके आपको इस पैच को एक तो रन करना है या फिर डाउनलोड करना है। डाउनलोड करते समय आपका जो इंटरनल एंटीवायरस जो है वो डिसेबल होना बहुत ज़रूरी है। और जैसे कि मैंने आपको माइक्रोसॉफ्ट का एंटीवायरस डिसेबल कैसे करते वो दिखाया है, उसी प्रोसेस को आपको फॉलो करना है और एंटीवायरस को डिसेबल करके ही डाउनलोड करना है, तभी वो डाउनलोड हो पाएगा, ठीक है। Thank you.
उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और देखते रहिए hit short films. Thank you.